हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोग का। तो फ्रेंड्स, आज है डेट 4 दिसंबर। देखते हैं Current Affair News में कौन कौन से न्यूज़ इंपॉर्टेंट है हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। ठीक है, देखिए पार्ट वन हमने देखा था 19 November से लेकर दोस्तों 1 दिसंबर तक में देखा था, बट 3 दिन हो गया तो मैंने वो भी ऐड कर दिया। लाना तो उसी दिन था, थोड़ी तबीयत नहीं ठीक थी इसलिए हम ला नहीं पाए थे। तो हमने क्या किया, 4 दिसंबर तक के जितने Current Affair है सारा हमने इसमें ऐड कर दिया है। ठीक है, और ये पार्ट टू इसलिए मैंने डाला कि पार्ट वन हमने पहले देखा था इसलिए हमने इसको पार्ट टू कर दिया है। ठीक है, तो 19 से लेकर 4 दिसंबर के बीच में जितनी न्यूज़ रह गई थी हमारी वो सारी न्यूज़ इसमें हमने ऐड किया है। ठीक है, और बहुत सारे बच्चों को ये चाहिए था कि सर आपका लक्ष्मीकांत की डेट कब आ रही है, तो मैंने पिछली क्लास में भी डिस्कस किया था, इस क्लास में भी डिस्कस कर लेता हूँ आप लोग से, जो बच्चे नए देख रहे होंगे उनके लिए। एम पी पी एस सी की टेस्ट सीरीज और UPSC प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज 20 दिसंबर से आ जाएगी। ठीक है, लक्ष्मीकांत, स्पेक्ट्रम और एसी की क्लासेज, ये तीनों दोस्तों 18 से 25 दिसंबर के बीच में सारी चालू हो जाएंगी। जैसे अगर लक्ष्मीकांत की बात करें तो 20 दिसंबर से हम चालू कर रहे हैं, स्पेक्ट्रम की बात करें तो करीब लगभग 25 दिसंबर से चालू करेंगे और एसी की क्लासेज हम 18 दिसंबर से चालू कर रहे हैं। ठीक है, जिनको NCERT का वीडियो पैक लेना है दोस्तों आप ले सकते हो, नाइन टू ट्वेल्व तक की पूरी NCERT पढ़ाई जाएगी आपको। ठीक है, 1999 रुपये में। तो ये सारी चीज़ें हम डिस्कस कर चुके हैं। और अगर आपको व्हाट्सएप करना तो इस नंबर पर भी व्हाट्सएप कर सकते हैं, इस नंबर पर भी कर सकते हैं। अगर मुझसे बात करना तो सिक्स सेवन के बीच में आप कॉल कर सकते हैं। ठीक है, और NCERT मैंने बता दिया। और देखो NCERT मैंने बहुत सारी चीज़ें अलग से पढ़ाई हैं, जैसे बात करें तो टेक्नोलॉजी नहीं है, ठीक है, साइंस टेक्नोलॉजी हमने अलग से पढ़ाई है इसमें। ठीक है, हिस्ट्री पढ़ोगे, भूगोल पढ़ोगे आप, राज्य व्यवस्था, अर्थशास्त्र, पर्यावरण, पारिस्थितिकी, उसके साथ साथ साइंस टेक्नोलॉजी पढ़ोगे आप। वीडियो कितनी बार भी देख सकते हो, जब चाहो तब डाउनलोड कर सकते हो, इसकी वैलिडिटी भी क्या होगी, लाइफ टाइम होगी। इतनी सारी चीज़ें आपको इसमें मिलेंगी। उसके साथ साथ हमने इसमें आंसर राइटिंग प्रैक्टिस का भी ऑप्शन दिया है। ठीक है, तो आप आंसर राइटिंग प्रैक्टिस भी इसमें कर सकते हो। ठीक है, पेमेंट मेथड की बात करें दोस्तों तो मैंने ये नंबर दिया था जिस पे आप फ़ोन पे, पेटीएम, गूगल पे, भीम यूपीआई भी कर सकते हो, अदरवाइज अकाउंट में डायरेक्टली आप पे कर सकते हो। उसके बाद करना क्या था आपको, पेमेंट का स्क्रीनशॉट, अपना नाम और मोबाइल नंबर इसी व्हाट्सएप नंबर पे हमें भेज देना है। ठीक है, या इस पर भी भेज सकते हो, बट अगर आप इस पर भेज सकते हो तो इस पर भी भेज सकते हैं। अदरवाइज आपको व्हाट्सएप यूज़ नहीं करते हो तो हमें आ, अपना ईमेल कर सकते हो। ठीक है, उसके बाद हमारे प्रीमियम नंबर से दोस्तों with in fifteen to twenty minutes के अंदर आपको मैसेज आ जाएगा। ठीक है, सारी लिंक वगैरह सब कुछ एक्टिव हो जाएंगे आपके। ठीक है, तो और जिनको बुक्स मंगाना दिल्ली से दोस्तों ये राजेश बुक स्टोर का नंबर है, आप इस पर कॉल कर सकते हैं। ठीक है, तो सारी की सारी किताबें आपको मिल जाएंगी। ठीक है, अब कोआला भालू चर्चा में क्यों है, Current Affair में देखो एक एक करके सारी दिखेंगे जितनी चीज़ें हमारी रह गई थी। ठीक है, अगर कोआला भालू की बात करें दोस्तों तो एक्चुअली ऑस्ट्रेलिया का जो न्यू साउथ वेल्स वाला प्रांत है ना, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया का जो न्यू साउथ वेल्स वाला पार्ट है उसमें ये पाया जाता है। चर्चा में क्यों है, हुआ कि हुआ ऐसा कि दोस्तों ये लगभग 350 भालुओं की क्या हुई, मरने की आशंका जताई जा रही है। जो ये तट है दोस्तों अगर बात करें तो ऐसे अगर ऑस्ट्रेलिया का मैप देखोगे तो इस साइड में आता है, पूर्वी तट में आता है न्यू साउथ वेल्स। ठीक है, तो इसकी खासियत क्या है? खासियत दोस्तों ये है कि लगभग ये पंद्रह से छत्तीस दिन में जन्म ले लेते हैं, ठीक है। उसके बाद जो माँ का गर्भ होता है, आगे पाउच जैसा होता है, उसमें लगभग ये छः माह तक रहते हैं। तो ये कह सकते हो लगभग ये सात महीने आठ महीने के आसपास रहते हैं। बट तीन से छत्तीस दिन के अंदर ये जन्म लेते हैं। उसके बाद जो माँ के गर्भ का आगे, जिसे कंगारू देखते हो ना आप, कंगारू के आगे थैला होता है, सेम ऐसे ही इनके होता है। तो उस पाउच में कितने दिन तक रहते हैं? लगभग छः महीने तक रहते हैं, ठीक है। इसलिए आपके एग्जाम पॉइंट में थोड़ा सा इंपॉर्टेंट भी ये डाटा भी याद रखना है। उसके अलावा आईयूसीएन की रेड लिस्ट की बात करें तो देखो ये वल्नरेबल कैटेगरी में रखा गया है, तो ये बेसिक से पॉइंट भी याद रखिएगा। ये खाता क्या है? यूकेलिप्टस। हाँ, लिप्टस ही, जिसको यूकेलिप्टस भी कहते हैं, लिप्टस भी कहते हैं। जो लोग यूपी बिहार में होंगे उनको जनरली ये पता होगा। मैं इमेज भी दिखा देता हूँ जिससे कि आपको ये पता रहे कि कैसे पौधे ये खाते हैं, ठीक है। सारी चीज़ें हम इसको आपको दिखा देते हैं, ठीक है। अब देखो आग लगने से देखो लगभग 750 कोआला भालुओं की मृत्यु हुई है, ठीक है। तो इतने बेसिस से पॉइंट याद रखिए, कहाँ पे? ऑस्ट्रेलिया में। तो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से क्या क्या इंपॉर्टेंट है देखो। इसके अलावा भी अगर आप न्यूज़ इसमें एक्सट्रैक्ट करना चाहो तो क्या क्या निकाल सकते हो, मैं बता देता हूँ आपको। जैसे ऑस्ट्रेलिया का नाम आया तो आपने ऑस्ट्रेलिया की आपके पास एटलस होगी, स्टूडेंट एटलस जो होती है वो होगी, तो आप एटलस में देखिए ऑस्ट्रेलिया कहाँ पे है, कौन से पर्वत पाए जाते हैं, कौन कौन सी उसकी मेजर सिटी है, उसकी कैपिटल क्या है, उसके आसपास के सागरों का नाम क्या है। ऐसी चीज़ें आप देखोगे तो आपका ऑस्ट्रेलिया का मैप का कवर हो जाएगा। फिर कोआला भालू कहाँ पाया गया ये आपको याद रखना है। उसके अलावा इसकी जो बायोलॉजिकल प्रोसेस है ये आपको जस्ट पता होना चाहिए कि छत्तीस से चौंतीस से छत्तीस दिन में पैदा हो जाते हैं, बट जो पेट का एक थैला पाउच होता है उसमें लगभग छः महीने तक रहते हैं। उसके बाद देखो चर्चा की गई थी आईयूसीएन की। तो अगर देखो स्मार्ट स्टूडेंट वो है दोस्तों जो आईयूसीएन के बारे में पूरा क्या करे, डिटेल से पढ़ाई कर ले। अब इसी समय आप क्या करो, गूगल खोलो अपना, ठीक है, या फिर ये वीडियो देखने के बाद गूगल खोलिए या नोट्स बना बनाते जाइए, आईयूसीएन के बारे में देख लीजिए। उसके बाद आईयूसीएन की जो रेड लाटा लिस्ट है, रेड बुक में तीन कैटेगरियाँ होती है, ग्रीन होता है, ब्राउन होता है, रेड होता है, तो वो भी आपको जस्ट पता होना चाहिए। उसके साथ साथ इनकी जो कैटेगरीज होती है उस कैटेगरीज में कौन कौन सी होते हैं, ठीक है, वल्नरेबल क्या होता है, क्रिटिकली इंडेंजर्ड क्या होता है, एक्सटेंट क्या होता है, ये जस्ट आपको पता होना चाहिए। मैंने बहुत बार पढ़ा रखा है, मैं यहाँ पे आप, आपको एक हिंट दे रहा हूँ, तो पढ़ते कैसे हैं, आपको ये भी पता होना चाहिए कि अगर आपको मैं स्लाइड दे दूँ तो आपको ये तो पता रहा कि आप पढ़ते कैसे हैं, ठीक है। उसके अलावा बात करें तो देखो इसका मुख्य आहार क्या है, यूकेलिप्टस। तो इतनी बेसिक चीज़ें आपको इस स्लाइड में याद रखनी थी। अगर आप इतना मैक्सिमम न्यूज़ ले लेते हो इससे तो ये मान के चलिए कि आपका कुछ भी नहीं छूटेगा। इवन आप मोर मतलब इससे ज़्यादा ही आप करंट के साथ साथ क्या कर रहे हो, ज्योग्राफी भी इसमें कवर कर रहे हो, ठीक है, इन्वायरमेंट भी कवर कर रहे हो। जैसे आयुषन की बात करें तो ये इन्वायरमेंट से कनेक्ट हो जाता है, ऑस्ट्रेलिया की बात करें तो ज्योग्राफी से कनेक्ट हो जाता है, ठीक है। तो ये है दोस्तों यूकेलिप्टस। नॉर्मली आप लोगों ने देखा होगा, जो लोग गाँव वगैरह से बिलोंग करते होंगे उनको बहुत ज़्यादा लोगों को पता होगा इसमें, ठीक है। और ऑस्ट्रेलिया की बात करें देखो ये है न्यू साउथ वेल्स, जैसे मैंने बताया था पूर्वी साइड में। ग्रेट बैरियर रीफ दुनिया की सबसे बड़ी बैरियर रीफ यहीं पे है, ठीक है। जैसे हमारा लक्षद्वीप की बात करें तो हमारा किस किस पे बना हुआ है, वो भी आ, मतलब रीफ से ही बने हुए हैं, ठीक है।
इतने बेसिक से पॉइंट याद रखने हैं आपको। वैसे भी तो अभी दादरा नगर हवेली और दमन दीव को अभी मर्ज करने की बातें चल रही है, मतलब दो एक यूटीज हो सकता है हमारा कम हो जाएगा। अच्छा, एक चीज़ और मुझे बताना था, ये भी मैं बता देता हूँ। जो लोग एनसीईआरटी के हमारे ग्रुप में है ना, ठीक है, तो इसमें दोस्तों हमारा जियोग्राफी में 99 लेक्चर है, तो एक 100 लेक्चर एक और आएगा, ठीक है। ये आएगा कब, जब हमारा इस बार जो सेशन चल रहा है अभी, ठीक है, पार्लियामेंट का संसद का सेशन चल रहा है, जैसे ही खत्म हो जाता है तो क्योंकि देखो अभी हो सकता है दमन दीव और दादरा नगर हवेली को यूटीज़ को मर्ज करके एक ही यूटी बना दिया जाएगा। तो अभी तक हमारे पास टोटल यूटी की स्टेट कितने, 28 राज्य प्लस 9 यूटीज़ है। अगर दादरा नगर हवेली और दमन दीव को ऐड कर मर्ज कर दिया जाएगा तो याद देखिएगा 28 राज्य प्लस 8 यूटीज़ रहेंगे, ठीक है। तो अब यूटीज़ के मर्जर की भी बातें चल रही हैं, ठीक है। तो ये बेसिक से पॉइंट याद रखिएगा, आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट भी है, ठीक है। और पार्लियामेंट में क्या चल रहा है आपको जस्ट ये भी याद रखना है। अब बात करते हैं बोगनविले की, ठीक है। कुछ ज़्यादा ही मैं इसमें एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन ऐड करते जा रहा हूँ, बट वो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ज़्यादा रिलेवेंट है, ठीक है ना। अगर बोगनविले की बात करें दोस्तों तो एक्चुअली बात करें तो पापुआ न्यू गिनी का एक पार्ट था, ये है बोगनविले आइलैंड, ठीक है। तो याद रखेंगे बोगनविले आइलैंड चर्चा में था, कहाँ पे है, तो याद रखिए पापुआ न्यू गिनी का पार्ट है ये। अब पापुआ न्यू गिनी की बात करें, देखो यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया आता है, ऑस्ट्रेलिया के जस्ट ऊपर आता है ये, ठीक है। तो ये जूम व्यू इसका है, ठीक है। तो आप देखो पापुआ न्यू गिनी का पार्ट था, फाइनली इसको ये कह, कह दिया गया कि आप ये स्वतंत्रता घोषित कर दी गई इसको, तो 23 November 2019 को कि जनमत संग्रह हुआ, जिसमें बोगनविले के लोगों ने कहा कि हम पापुआ न्यू गिनी से अलग होकर विश्व का नवीनतम देश बनना चाह रहे हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि बोगनविले क्या है, तो याद रखिएगा विश्व का नवीनतम देश बना है, ये चीज़ याद रखेंगे। अगर यहाँ पे प्राकृतिक संसाधन की बात करें दोस्तों तो यहाँ पे तांबा पाया जाता है। और ये बोगनविले की बात करें तो यार फ्रांसीसी ने खोजा था, इसके उनके नाम पे एक फ्रांसीसी खोज करता तो उनके नाम पे इसका नाम पड़ा था, जिनका नाम था बोगनविले, ठीक है। 1975 में दोस्तों पापुआ न्यू गिनी को ऑस्ट्रेलिया से स्वतंत्रता मिली थी। उस टाइम से ही जो बेगन ये आपका बोगनविले वाला एरिया था, वो लोग कहते चाहते थे कि हम अलग से स्वतंत्र देश बने, बट पापुआ न्यू गिनी ने भी ध्यान नहीं दिया, प्लस ऑस्ट्रेलिया ने भी ध्यान नहीं दिया। मतलब जिसने स्वतंत्रता दी उसने भी ध्यान नहीं दिया, और जिसको स्वतंत्रता मिली वो तो चाहते नहीं थे कि इनसे अलग हो जाएं, ठीक है। तो उन्होंने अपने साथ ही रखा था, बहुत सारे संघर्ष चलते रहे, फिर फाइनली डिसीजन हुआ, जनमत जनमत संग्रह हुआ। जनमत संग्रह का मतलब क्या होता है, अच्छा, बहुत सारे बच्चों को यही नहीं पता होगा। जनमत संग्रह का मतलब होता है, देखो जन का मतलब क्या होता है, जन का मतलब होती है जनता, मत का मतलब होता है वोटिंग करना, ठीक है। तो यही है जनमत संग्रह। तो जन जितनी जनता है उसका पूरा निर्णय क्या है उसी को हम बोलते हैं जनमत संग्रह। अगर वर्ड्स को तोड़ेंगे तभी आपको आंसर मिल जाएगा। तो जनता का मत को हमने क्या किया, संग्रहित किया, ठीक है, कि उन्होंने यस बोला कि नो बोला, बस सिंपल सा इतना ही होता है जनमत संग्रह का मतलब, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, हरित इस्पात। तो अगर बात करें तो पेट्रोलियम और भारतीय पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस तथा इस्पात मंत्रालय ने दोस्तों हरित इस्पात के उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए नए नए कार्यक्रम आगे बढ़ाए हैं, जिसमें अगर हम बात करें दोस्तों तो हरित हरित मतलब हरित इस्पात क्या है या ग्रीन स्टील क्या है। एक्चुअली क्या है कि देखो अभी हम ऐसे चीज़ें करते हैं जिसमें कार्बन का इमिशन बहुत ज़्यादा होता है। तो हमने क्या किया है, हम ऐसा प्लानिंग कर रहे हैं जिससे कि हम जो कार्बन का उत्सर्जन है या ग्रीन हाउस गैसेज जो जिसको बोलते हैं, ठीक है, ग्रीन हाउस गैसेज में कौन कौन सी गैसेज आती है जिसमें अभी आपको बताऊंगा। ग्रीन हाउस गैसेज को ही हिंदी में हरित गृह गैसें भी बोला जाता है। इसके उत्सर्जन को कम करने की बातें कही जा रही है और ऐसे इस्पात लगाने की बात कही जा रही है जिसमें कि हम अगर इस्पात अपना लगाते हैं, इस्पात मतलब सिंपल से याद रखो फैक्ट्री लगाते हैं, कोई स्टील फैक्ट्री या कुछ भी लगा रहे हैं, तो उसमें क्या हो, कार्बन का इमिशन जो हो कम से कम हो। क्योंकि ग्रीन हाउस गैसों में सबसे ज़्यादा तो हमारे लिए हानिकारक है दोस्तों कार्बन डाइऑक्साइड ही है, उसके बाद मेथेन है, फिर नाइट्रस ऑक्साइड, फिर वाटर वेपर्स, फिर ओजोन लेयर्स है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको ये बताता हूँ कि ग्रीन हाउस गैसेज में कौन कौन सी गैसेज आती हैं। तो याद रखिए ग्रीन हाउस गैसेज या जिसको हम हरित गृह गैसें बोलते हैं दोस्तों, इसमें बेसिकली आपका जाता है एच टू ओ, ठीक है। एच टू ओ मतलब पूर्णतः पानी नहीं होता है, वाटर वेपर्स होते हैं, ठीक है। तो वाष्प की जो बूंदें होती हैं वो होती हैं, कार्बन डाइऑक्साइड होता है, मीथेन होता है, नाइट्रस ऑक्साइड एन टू ओ होता है और ओजोन होती है। देखो एक तो ओजोन होती है, जब आप एटमॉस्फेयर पढ़ोगे तो एक सबसे ऊपर लेयर में पाई जाती है आपका, ठीक है, स्ट्रेटोस्फीयर में। लेकिन एक ओजोन जो पाई जाती है पृथ्वी के एकदम बिल्कुल समीप में पाई जाती है, उस ओजोन की बातें कही जाती है एक्चुअली बेसिकली, ठीक है। तो मैं आपको डिटेल में थोड़ा सा बताते चल रहा हूँ जिससे कि आपको चीज़ें पता रहे, ठीक है। तो इतने बेसिक से पॉइंट याद रखिएगा। तो ये है पूरा ग्रीन हाउस इमिशन में कौन कौन सी सेक्टर वाइज कौन कौन सा कंट्रीब्यूट करता है। तो बेसिकली ये मैप है जिसमें आप देखोगे कार्बन डाई कार्बन डाइऑक्साइड आपका दोस्तों सबसे ज़्यादा आपका इमिशन करता है। और कार्बन डाइऑक्साइड से हमारे एटमॉस्फेयर का टेम्परेचर कैसे बढ़ता है, ठीक है, ये मैं आपको बहुत बार ज्योग्राफी में बता चुका हूँ, ठीक है, कि कैसे मतलब सन की रेज आने नहीं देती पृथ्वी पे, और जो सन की रेज नीचे आ जाती हैं शॉर्ट वेव में, लॉन्ग वेव में जब रिवर्स जाती हैं तो यहाँ पे जो कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ती है, ओजोन लेयर, धूल के कण, ये सब उसको बाहर नहीं जाने देते और हमारा एटमॉस्फेयर और पृथ्वी हमारी धीरे धीरे गर्म होने लगती है, ठीक है। ये मैंने आपको बहुत डिटेल में पढ़ाया था आपको। उसके आगे बढ़ते हैं, समीर एप्लीकेशन की बात करें तो ये दोस्तों आपका सी पी सी बी के द्वारा लॉन्च किया गया, सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के द्वारा। देखो इसमें तो जो मानक होते हैं, एक तो देखो सफ़र ऐप भी है, ठीक है, याद रखिएगा एस ए एफ ए आर, ठीक है। ये दोस्तों आपका triple I T M Pune, ठीक है, इसके द्वारा लॉन्च किया गया है, ठीक है, सफ़र ऐप। अगर समीर की बात करें तो देखो इसमें एक्स्ट्रा क्या किया जा रहा है, देखो इसमें क्या करा जा रहा है, कचरा डंपिंग, सड़क की धूल, वाहनों के वाहनों से उत्सर्जन या अन्य प्रदूषण के मुद्दों पर भी संबंधित शिकायत भी इसमें दर्ज भी करा सकते हैं, प्लस इसको ट्रैक भी किया जा सकता है। तो इस एप्लीकेशन में कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स दी गई। लेकिन सफ़र में क्या है, सफ़र में बस आपको कुछ पर्टिकुलर सिटीज़ जैसे दिल्ली, मुंबई, अहमदाबाद और पुणे, ये मेजरली चार सिटीज़ के आप क्या कर सकते हो, इन चार सिटीज़ के ही आप इसमें सफ़र ऐप में क्या कर सकते हो, आ, इसके एटमॉस्फेयर या फिर एयर क्वालिटी के बारे में जान सकते हो, बट इसमें आप हर जगह के बारे में जान सकते हो, ठीक है। ज़्यादातर जगह पे ज़्यादातर जगह के बारे में इसमें आपको जानकारी मिल जाएगी, ठीक है। लिविंग रूट ब्रिज अगर की बात करें तो देखो लिविंग, सबसे पहले तो याद रखिए लिविंग रूट ब्रिज है कहाँ पे, तो सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट ये है आपके लिए कि मेघालय में है ये स्थित है दोस्तों। बहुत बार एग्जाम में ऐसे आपसे पूछे जाने के चांसेस इसके बनते हैं क्योंकि ये बहुत ज़्यादा चर्चा में भी रहता है, ठीक है। तो अभी साइंटिफिक एक साइंटिफिक रिपोर्ट पत्रिका है, उनके अनुसार जो लिविंग रूट ब्रिज है, ये कहा जा रहा है कि देखो वास्तु मतलब वनस्पतिक वास्तुकला के संदर्भ में के रूप में इसको देखा जा रहा है, ठीक है। और देखो तो आप एक तरह से कह सकते हो कि देखो होता क्या है, मैं सबसे पहले तो यही बता देता हूँ कि ये लिविंग रूट ब्रिज होते क्या हैं। देखो होता क्या है कि जब आप मेघालय वगैरह जैसी जगह पे जाओगे तो बारिश बहुत ज़्यादा होती है, तो यहाँ पे क्या होती है जो मतलब जैसे बरगद के पेड़ के रूट्स रूट्स निकलती हैं, राइट। ऐसे ही बहुत सारे पेड़ होते हैं जिनके क्या है वृक्ष के जड़े और तने निकले होते हैं। तो ये लोग क्या करते हैं, सपोज करो इधर से नीचे से नली मतलब आ, कोई नहर गई है या नाला गया है या फिर रिवर गई है, ठीक है। तो ये लोग क्या करते हैं, एक ये इस रिवर को क्रॉस करने के लिए ऊपर से क्या करते हैं, इधर वाले पेड़ और इधर वाले पेड़ दोनों के क्या करते हैं, जड़ों को तनों को जोड़ने लगते हैं, जोड़ जोड़ के एक ब्रिज सा बना देते हैं, ठीक है। तो याद रखिए जो ब्रिज आपको दिख रहा है एक्चुअली में देखोगे तो आप इधर के और इधर के जीवित पेड़ सारे होते हैं, जीवित लिविंग रूट्स होते हैं। देखो यहाँ पर लिखा है लिविंग रूट्स ब्रिज, ठीक है, मतलब ये सारे के सारे जिंदा हैं और इसी के ऊपर से ये लोग जाते हैं और आते हैं, ठीक है। तो इसलिए थोड़ा सा चर्चा में भी रहता है, तो याद रखिएगा मेघालय की खासी और खासी जयंतिया, खासी और जयंतिया पहाड़ियों में नॉर्मली ये लोग ऐसे सदियों से पंद्रह से लेकर ढाई सौ फुट तक लोग ब्रिज बनाते रहते हैं और पर्यटन का बहुत ही अच्छा आकर्षक का केंद्र भी रहता है, पर्यटक आते हैं देखने के लिए यहाँ पे, ठीक है। तो एक तरह से कह लो टूरिज्म का भी एक अच्छा स्पोर्ट्स है ये, मतलब एक, एक, एक अपना पोजीशन है यहाँ पे टूरिज्म का भी। इसमें अगर बात करें देखो दो तरीके के सबसे लोकप्रिय पर्यटन स्थल हैं, जिसमें बात करें तो रिवाई रूट ब्रिज है और आपका उसमियांग डबल डेकर ब्रिज है, ठीक है। तो याद रखिएगा ये एक्चुअली लोचदार होते हैं, मतलब इसमें चलने पे आपको हिलेगा भी ये, ठीक है। तो ये भी याद रखिए याद रखिएगा। और इसको आसानी से जोड़ा भी जा सकता है, ठीक है। थोड़े उबर खाबड़ और पथरीले टाइप में मतलब ये मतलब जो ज़मीन होती है ऐसी जगह पे ये उगते हैं पौधे, ठीक है। तो इतने बेसिक से पॉइंट जस्ट आपको याद रखना अपने एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। अच्छा एक चीज़ और याद रखिएगा, इस इस ब्रिज को ना जिंग किंग जरी भी कहा जाता है, जिंग किंग जरी। तो आपसे ये पूछा जाता है, देखो लिविंग रूट ब्रिज लिख देगा तब तो आप आराम से बता दोगे, लेकिन जिंग किंग जरी लिख देगा तो आपको पता ही नहीं चलेगा किसी साउथ चाइना का नाम है कि किसी साउथ कोरिया का नाम है कि नॉर्थ कोरिया किसी किम जोंग इंग का नाम है, तो ऐसे पता नहीं चलेगा। तो ये आप याद रखिएगा जिंग किंग जरी भी इसको कहते हैं किसको, लिविंग रूट ब्रिज को। ये आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाता है। ग्लोबल बायो इंडिया समिट की बात करें दोस्तों तो ये भारत में हुआ, नई दिल्ली में हुआ, तो इतनी बेसिक से पॉइंट याद रखिएगा, ठीक है। और ये सबसे बड़ा जैव प्रौद्योगिकी सम्मेलन भी होता है जिसमें बहुत सारे आ, संस्थाएं इसमें सम्मिलित हुई थी। जैसे बात करें तो भारतीय उद्योग परिसंघ, ठीक है, सी आई आई, उसके बाद अगर बात करोगे तो आपका ए बी एल ई भी, ठीक है, association of biotechnology led enterprises और इन्वेस्ट इंडिया जैसे आ, सारी संस्थाएं इसमें क्या थी, भागीदार थी। आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से क्या इंपॉर्टेंट है, देखो भारत जै, जो जैव टेक्नोलॉजी है, बायोटेक्नोलॉजी है ना, उसमें भी इंप्रूवमेंट करना चाह रहा है, ठीक है। जितनी भी जैव संबंधित प्रौद्योगिकी है उसमें भी भारत भारत अपने आप को ऊपर उठाना चाहता है। और आपको पता है कि आ, आ, हमारा जो लक्ष्य है 2025 तक भारत को फाइव ट्रिलियन इकोनॉमी बनाना, अभी कितनी है, थ्री ट्रिलियन से, तो थ्री ट्रिलियन से फाइव ट्रिलियन इकोनॉमी बनाना डिफिकल्ट है, बट गवर्नमेंट का लक्ष्य है कि 2025 तक हम भारत को फाइव ट्रिलियन की इकोनॉमी बनाएंगे, ठीक है। तो एक तरह से अगर बायोटेक्नोलॉजी में हम अच्छा करते हैं तो कल को यह भी हमारी अर्थव्यवस्था में क्या करेगा, योगदान देगा। तो ये ये बेसिक से पॉइंट याद रखिएगा कि जो हम बायोटेक्नोलॉजी सबमिट भी करा रहे हैं तो उसका पर्पज़ क्या है, 2025 तक अपने जो इकोनॉमी है उसको फाइव ट्रिलियन डॉलर तक पहुँचाना भी है, ठीक है। पन्ना टाइगर रिजर्व दोस्तों चर्चा में है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या था, पन्ना टाइगर रिजर्व में पहले बाघों की संख्या कम थी, अभी धीरे धीरे पचपन तक पहुँच गई, इसलिए चर्चा में है। तो याद रखिए पन्ना टाइगर रिजर्व है कहाँ पे, तो याद रखेंगे आप मध्य प्रदेश में। इसकी स्थापना इक्यासी में की गई थी। जो लोग एमपी का एग्जाम देंगे उनके लिए इंपॉर्टेंट है कि पन्ना टाइगर रिजर्व की स्थापना कब की गई थी। UPSC के लिए क्या इंपॉर्टेंट है, UPSC के लिए बस इतना इंपॉर्टेंट है कि पन्ना टाइगर रिजर्व कहाँ पे है, ठीक है। और अगर बात करें भारत में बयालीसवां नंबर का ये टाइगर रिजर्व था। ओवरऑल कितने टाइगर रिजर्व है इंडिया में, फिफ्टी। तो याद रखिएगा पहला टाइगर रिजर्व कौन सा था, तो जिम कॉर्बेट। तो ये भी याद रखिएगा सबसे पहला कौन सा था, मैं आपको बताते चल रहा हूँ, ठीक है ना। तो जिम कॉर्बेट पहला टाइगर रिजर्व था, ये याद रखिएगा। और पन्ना टाइगर रिजर्व कहाँ पे है आपका, पन्ना टाइगर रिजर्व की बात करें दोस्तों तो ये है आपका मध्य प्रदेश में, ठीक है। और ये याद रखिएगा कि केन नदी के किनारे पे है, तो ये भी आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। और केन नदी इसके बगल से ही बढ़ती है, दक्षिण में बहती है। उसके अलावा केन नदी किस लिए फेमस है, ये भी पॉइंट याद रखना है। तो घड़ियाल और मगर भी पाए जाते हैं केन नदी में, ठीक है। इतने बेसिक पॉइंट आप याद रखेंगे। इद्रिस एल्बा की बात करें दोस्तों तो एक ततैया की प्रजाति है, इसका नाम रखा गया। ततैया क्या है, ततैया जैसे आप मक्खी कह सकते हो एक, ठीक है, जो मक्खी की एक प्रजाति है, इसको हम ततैया के नाम से जानते हैं। इसका नाम अभी जो वेब्स बोलते हैं इसको, इसका नाम अभी इद्रिस एल्बा रखा गया है। इद्रिस एल्बा क्या है, तो अगर इद्रिस एल्बा की बात करें दोस्तों तो ये एक अभिनेता है, ब्रिटिश अभिनेता, जिनका नाम है इद्रिस एल्बा को एक थोर नामक हॉलीवुड फिल्म में आ, आ, हेड हेमडाल हेमडाल के किरदार के लिए जाना जाता है, ठीक है। ये है इनकी फ़ोटो, ठीक है। तो इन्होंने क्या किया था, हेमडॉल की किरदार किया था। हेमडॉल क्या है, हेमडाल जो नॉर्वेनियन नॉर्वे नॉर्वे वाले देश है ना, वहाँ के एक देवता है, ठीक है, जो मानव और देवताओं को जोड़ने का माध्यम का एक रात एक एकमात्र रक्षक माना जाता है। मतलब इंसानों और देवताओं के बीच की कड़ी मानी जाती है किसको, हेमडॉल को, ठीक है। तो हेमडॉल का असली नाम क्या है, इद्रिस एल्बा। इन्हीं के नाम पर दोस्तों इसका नाम रखा गया है ततैया, ठीक है। मैं बस कहानी ये सुना रहा था आपको कि बस समझाने के लिए, ठीक है। बट ये आप याद रखिए इद्रिस एल्बा क्या है, तो एक मक्खी जैसी प्रजाति है, बस इतनी आपको याद रखनी है, ठीक है। बेसिक से पॉइंट आपको यही है।
ब्यूबोनिक प्लेग की बात करें तो ब्यूबोनिक प्लेग जैसे खटमल, ब्यूबोनिक प्लेग की बात करें देखो किससे काटने से फैलता है तो इसको पिस्सू बोलते हैं, ठीक है। संक्रमित पिस्सू के काटने से फैलता है। संक्रमित पिस्सू क्या होता है, खटमल आपने नाम सुना होगा, ठीक है, बहुत सारे बच्चों ने खटमल नाम सुना होगा, जो लोग गाँव वगैरह में रहते हैं उनको पता भी होगा। तो एक्चुअली बात करते हैं बेसिकली खटमल ही होता है, ठीक है। तो याद रखिए इसको पिस्सू के नाम से, पिस्सू के नाम से हम जानते हैं। तो इसको का, इसके काटने से दोस्तों अगर संक्रमित पिस्सू है, ठीक है, तो इसके काटने से एक रोग हो रहा है जिसको हम बोलते हैं ब्यूबोनिक प्लेग, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, आपके एग्जाम पॉइंट से थोड़ा सा इंपॉर्टेंट भी हो जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अटापक्का पक्षी अभ्यारण्य। तो अटापट्टा अटापक्का पक्षी अभ्यारण्य कहाँ पे है, तो याद रखिएगा आंध्र प्रदेश के कोल्लूरू में है, ठीक है, अटापक्का पक्षी अभ्यारण्य, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ दोस्तों, दो प्रवासी पक्षियाँ पाई जाती हैं, एक तो ग्रे पेलिकल और एक सारस, ठीक है। इनका प्रजनन का एक अकेला सुरक्षित स्थान माना जाता है, इसलिए चर्चा में भी है, तो याद रखिएगा। और इस पक्षी अभ्यारण्य को पक्षियों का स्वर्ग भी कहा जाता है, तो याद रखिएगा पक्षियों का स्वर्ग किसको कहा जाता है, ठीक है। तो इस पक्षी अभ्यारण्य को आपका पक्षियों का स्वर्ग भी कहा जाता है, जो कृष्णा और गोदावरी नदी के बीच में है, ठीक है। यहाँ पे एक झील है कोलेरू झील, ये कोलेरू झील के पार्ट्स के अंदर का दिया आता है, तो ये भी याद रखिएगा। कोलेरू झील सबसे जो सबसे बड़ा है, जो ताज़े पानी का झील है, तो ये भी याद रखिएगा। और कृष्णा और गोदावरी की डेल्टा पे है, ठीक है। तो ये बेसिक इतने दोस्तों याद रखिएगा, आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट भी है, ठीक है। और इसमें एक चीज़ और है कि हाँ, इसको संरक्षित भी किया गया है वन्य जीव अभ्यारण्य अधिनियम 1972। तो याद रखिएगा, देखो वन्य जीव अभ्यारण्य अधिनियम wild wild animal protection act आया था 1972 में। टाइगर रिजर्व एक्ट आया था, कब आया था, 1973 में, ठीक है। इन्वायरमेंटल एक्ट आया था आपका 1986 में। एलिफेंट एक्ट आया था 1992 में। तो मैंने एक साथ ही आपको सारे बता दिए, ठीक है। तो याद रखिएगा वन्य जीव अभ्यारण्य, वन्य जीव अभ्यारण्य संरक्षण के लिए एक्ट आया था 72 में। बाघ संरक्षण का नियम कब आया था, 73 में। पर्यावरण के लिए कब आया था, 86 में। सेवन, और उसके बाद 1992 में क्या आया था, हाथी संरक्षण अधिनियम। तो ये बेसिक से पॉइंट याद रखिए, कई बार आपसे स्टेट वाले एग्जाम में डायरेक्टली पूछ लिए जाते हैं, ठीक है। तो बेसिक से पॉइंट आप याद रखेंगे। अल्बानिया की बात करें दोस्तों, तो देखो अल्बानिया की राजधानी तिरा तिराना, यहाँ पे भूकंप आया इसलिए थोड़ा सा चर्चा में है। तो ये है अल्बानिया, तो इसकी कैपिटल क्या है, तिराना। अब इसके पड़ोसी देशों को देखो, इधर ग्रीस लगता है, इधर मैसेडोनिया है, ठीक है, इधर कोसावा है और इधर आपका मोंटेनिग्रो है। तो ये बेसिक से पॉइंट याद रखिएगा, आपके एग्जाम पॉइंट से इंपॉर्टेंट जाता है, इसे कैपिटल याद रखेंगे। और नाटो का भी मेंबर है, तो याद रखिए अल्बानिया नाटो का भी मेंबर है, 2009 में बना था। अब आपको क्या याद रखना है, आपको याद ये रखना है दोस्तों कि नाटो के मेंबर कौन कौन सी कंट्री है, ये अभी आपका काम है, ये होमवर्क हो गया आपका, नाटो के बारे में सर्च करना, ठीक है। तो मैं आपको बताते भी चल रहा हूँ किन किन बातों का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। जितने बेसिक से पॉइंट आप याद रखिएगा। नौसैनिक अभ्यास मिलन की बात करें दोस्तों, तो ये भारत खुद ही कर, मतलब भारत इसका जनरली क्या होता है कि भारत इसका आयोजन कराता है और इसमें बहुत सारे देश होते हैं। जैसे अगर बात करें इसमें हम तो दक्षिण एशियाई, दक्षिण पूर्वी एशिया, अफ्रीका, यूरोप समेत इकतालीस देश इसमें आमंत्रित किए जाते हैं जो भारत के साथ सैन्य संबंध रखते हैं, ठीक है। तो उनको बुला के हम एक साथ सारा अब साझा अभ्यास करते हैं। तो ये बेसिक से पॉइंट याद रखिएगा। ये एक द्विवार्षिक बहुपक्षीय नौसैनिक अभ्यास है, ठीक है। इसकी शुरुआत उन्नीस सौ पंचानवे से की गई थी। ये बेसिक से पॉइंट्स आप याद रखिएगा, ठीक है। तो आपके एग्जाम पॉइंट से इतना इंपॉर्टेंट था, ठीक है, मिलान याद रखेंगे। उसके बाद बात करें डेफकॉम इंडिया की, ठीक है। तो डेफकॉम इंडिया दोस्तों छब्बीस से सत्ताईस November के बीच में किया गया, ठीक है। अगर इसमें बात करें तो देखो इसको बेसिकली इसका पर्पज़ क्या है ये याद रखिएगा। तो बेसिकली अगर इसकी पर्पज़ की बात करें दोस्तों, जो हमारे आ, सेना के तीन अंग हैं, ठीक है, थल सेना, स्थल सेना और वायु सेना, इन तीनों को, ठीक है, जितने मैक्सिमम हम क्या कर सकें अपने अपना मैक्सिमम इनको हम टेक्नोलॉजी और ये सारी चीज़ें प्रोवाइड करा सकें, इसके लिए हम क्या कर रहे हैं, जो शिक्षा, अनुसंधान, विकास और संगठनों को क्या कर रहे हैं, सहयोग दे रहे हैं, ठीक है। तो भारतीय सशस्त्र बल के साथ साथ शिक्षा में, अनुसंधान और विकास में, मतलब रिसर्च एंड डेवलपमेंट में और संगठनों और, और उद्योगों के बीच में क्या है, सहयोग बनाने के लिए, ठीक है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी मतलब सूचना सूचना और संचार प्रौद्योगिकी की पहलुओं को और उसको पहुँच, उसके पहुँच को वहाँ तक पहुँचाने के लिए हम क्या कर रहे हैं, काम कर रहे हैं, ठीक है। इस साल की थीम थी वो याद रखिएगा, संचार एकता के लिए एक निर्णायक उत्प्रेरक, communication a decisive catalyst of jointness. तो बेसिकली अगर इसका मैं बात करूं कि आपसे एग्जाम में क्या पूछेगा, तो याद रखिएगा एग्जाम में ये पूछेगा दोस्तों कि डेफकॉम इंडिया क्या है, ठीक है। तो याद रखिएगा डेफकॉम इंडिया बेसिकली पर्पज़ क्या है, जो हमारी सैन्य है, सैन्य के तीन अंग हैं, सैनिक हमारे जो सैन्य सेना है उसके तीन जो अंग है, ठीक है, वायु सेना, थल सेना, जल सेना, ठीक है, इन तीनों के सहयोग के लिए क्या कर रहे हैं हम, रिसर्च कर रहे हैं, एजुकेशन मैक्सिममाइज करने की कोशिश कर रहे हैं और उद्योगों को बढ़ावा देने की बात कर रहे हैं कि ये सब क्या करें मिलके, हमारे इन सैन्य सैनिक हैं इनके लिए अत्याधुनिक हथियार बनाए, अत्याधुनिक चीज़ें करें, नई नई रिसर्च करके नई नई चीज़ें डेवलप करें, ठीक है। बेसिकली इसका पॉइंट ये है, ठीक है। तो इतनी चीज़ याद रखेंगे। कृषि सांख्यिकी पर आठवां अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन दोस्तों इंडिया के दिल्ली में हुआ, ठीक है। तो इतना बेसिक से पॉइंट याद रखिएगा आप, ठीक है। और इसमें सम्मेलन का आयोजन बहुत सारी संस्थाओं ने मिलकर किया, विश्व बैंक भी इसमें पार्ट पार्टिसिपेंट था और अपना खाद्य और कृषि संगठन भी थे, कृषि सांख्यिकी समिति भी थी। तो देखो आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ से क्या याद रखना है, जो आपका कृषि सांख्यिकी का एट्थ अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन हुआ उसकी थीम क्या थी, सतत विकास लक्ष्यों को प्राप्त करने हेतु कृषि परिवर्तन के आंकड़े, ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो आपको पता है कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट टोटल सेवनटीन है, ठीक है। अब ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल एस डी जी जिसको बोलते हैं, अब ये आपका काम है गूगल करना, इसको सत्रह के सत्रह आपको याद होना चाहिए। अगर आप UPSC की प्रिपरेशन कर रहे हैं दोस्तों, अगर आप सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल सत्रह के सत्रह याद है तो याद रखिएगा मेंस आंसर राइटिंग में आपको बहुत हेल्प करेगा ये। तो मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करूँगा कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल दोस्तों बहुत जरूर से जरूर याद करके रखें, ठीक है। इसमें ठीक है, इतने बेसिक पॉइंट याद रखेंगे। अब देखो इसका पर्पज़ क्या था, जो कृषि सांख्यिकी इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस ऑर्गेनाइज की गई। उसका पर्पज़ ये है कि देखो डाटा, बिग डाटा का एनालिसिस करना, ठीक है, और किसानों को एक दूसरे से जोड़ना और उनके लिए सुझाव देना कि उनके लिए क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए, इसका बेसिकली पर्पज़ ये था, ठीक है। उसके अलावा अगर आगे बढ़ते हैं, ठीक है, तो लगभग सारी चीज़ें हमने दोस्तों इसमें डिस्कस कर ही लिया था। और एक चीज़ याद रखिएगा, जो स्टैटिक ये होता है ना, एग्रीकल्चर स्टैटिक्स सम्मेलन होता है जो, ये हर तीन साल पे होता है, ठीक है। तो इतने बेसिक से पॉइंट याद रखिएगा। मित्र शक्ति सैन्य अभ्यास की बात करें तो भारत और श्रीलंका के बीच होता है, बस इतने ही पॉइंट आपको याद रखना है, ठीक है। भारत और श्रीलंका के बीच में होता है, एक साल अगर इंडिया में होता है तो एक साल आपका श्रीलंका में होता है। इस साल इंडिया में हुआ है पुणे में, तो अगले साल कहाँ पे होगा, श्रीलंका में होगा। तो इतनी बेसिक दोस्तों आपको पॉइंट याद रखना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। सांप की एक नई प्रजाति खोजी गई दोस्तों अरुणाचल प्रदेश में, तो याद रखेंगे आप, आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू इतना इंपॉर्टेंट तो नहीं है, बट एज ए नॉलेज तो पता होना चाहिए। और एक इस सांप की अच्छी चीज़ क्या है दोस्तों कि इसकी जहरीला नहीं होता, ठीक है। ये बिल खोदने वाला सांप होता है, तो यहाँ पे बिल ज़्यादातर खोलता है, खोजता है। हाँ, एक चीज़ आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है कि देखो टैली घाटी वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ पे, तो याद रखिएगा अरुणाचल प्रदेश में, आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। और उसके बाद बात करते हैं टाइफाइड कंजुगेट वैक्सीन की। तो पाकिस्तानी टाइफाइड, पाकिस्तान से मतलब निकला था ये टाइफाइड, तो इसलिए हम इसको पाकिस्तानी टाइफाइड के नाम से जानते हैं, ठीक है। का एक नया टीका खोजा गया जिसको टाइफाइड कंजुगेट वैक्सीन के नाम से जाना जाता है, ठीक है। विश्व का पहला, यहाँ पे तो दोस्तों शायद मैंने थोड़ा मिस्टेक कर दिया, ठीक है। तो कोई पाकिस्तान ने एक्चुअली टाइफाइड की दवा खोजी है, ठीक है। तो इतने बेसिक पॉइंट याद रखेंगे, पाकिस्तान ने इसकी क्या है, दवा खोजी है, तो विश्व का पहला देश बना है पाकिस्तान, ठीक है। शायद ये अफ्रीकन कंट्री से स्टार्ट हुआ था टाइफाइड कंजुगेट वैक्सीन की बात करें तो, ठीक है, जो टाइफाइड हुआ था, ठीक है। तो बस इतना आपको याद रखना है, ठीक है, बाकी चीज़ें नहीं याद रखनी, बस इतना याद रखिए। पाकिस्तान ने दोस्तों इसकी खोज की है, टाइफाइड कंजुगेट वैक्सीन टीसीवी की खोज करने वाला पहला देश बना है, बस इतने आपको पॉइंट याद रखना है। और देखा जो टाइफाइड खोजे गए इसके लिए वित्त पोषित कौन करता है, मतलब फाइनेंस कौन करता है, तो याद रखिएगा U N S U N C F, United Nation Children Fund, ठीक है। तो ये बेसिक से पॉइंट याद रखिएगा। इसमें होता क्या टाइफाइड के रोग में, तो दूषित दूषित भोजन या पानी से फैलता है, बुखार, भूख न लगना, डायरिया इसके लक्षण होते हैं, ठीक है। तो ये बेसिक से पॉइंट याद रखना। इसके जिम्मेदारी अगर मतलब बीमारी होने के लिए जिम्मेदार कौन होता है, तो एक जीवाणु होता है साल्मोनेला टाइफी, इसकी वजह से होता है। और इसका वाहक जो होता है बस मनुष्य ही होता है। तो इतने बेसिक से पॉइंट जस्ट आप याद रखेंगे, ठीक है। असम रूफ टर्टल की बात करें दोस्तों तो असमिया गसोमा, तो बेसिकली आप अगर बात करो तो देखो ये कहाँ पाए जाते हैं, तो याद रखिएगा असम में पाए जाते हैं, ठीक है, ये चीज़ याद रखना है। प्लस वन्य जीव अभ्यारण्य जो वन्य जीव संरक्षण अधिनियम है 1972 का, उसके अंतर्गत सूची वन में रखा गया है। मतलब आप इसको पकड़ भी नहीं सकते, इसका कारोबार भी नहीं कर सकते हो और आप इसको मार भी नहीं सकते। पकड़ जाने में तीन साल से ऊपर की सज़ा भी हो सकती है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा असम रूफ टर्टल कहाँ पे है, असम में पाई जाती है और वन्यजीव संरक्षण अधिनियम के अंतर्गत सूची वन में रखा गया है, ठीक है। तो इतने बेसिक पॉइंट आप याद रखेंगे। तो ऐसा दिखता है, ठीक है।
और आगे बात करते हैं लोकटक इनलैंड वाटर वेज प्रोजेक्ट। तो मणि कहाँ पे है ये Loktak land inland water project, तो याद रखेंगे कहाँ पे है, मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग के द्वारा। तो ये दोस्तों एक्चुअली मणिपुर की अंतर राज्यीय अंतर अंतर अंतर्देशीय जल जलमार्ग परियोजना है, ठीक है। तो ये बेसिक से याद रखेंगे Loktak inland water ways project, ठीक है। अब इसकी बात करें तो लगभग इसमें पच्चीस पच्चीस करोड़ रुपए के आसपास इसमें लागत आने वाली है। तो हमारे एग्जाम पॉइंट से देखो ये इंपॉर्टेंट नहीं है, ये बिल्कुल भी UPSC नहीं पूछेगा। UPSC कहाँ से पूछेगा मैं आपको ये बता रहा हूँ। सबसे पहले लोकटक लेक कहाँ पे है, तो मणिपुर में है, ठीक है। इसके अंतर्गत एक पार्क है, मतलब राष्ट्रीय उद्यान है, कौन सा है, केबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान। ये आपके एग्जाम पॉइंट से इंपॉर्टेंट है। और कहाँ पे अगर बात करें और डिटेल में तो मणिपुर के मोइरंग जिला है, वहाँ पे है, ठीक है। और इसमें तैरते हुए, इसको तैरता हुआ झील भी कहते हैं, विश्व का इकलौता तैरता हुआ झील भी इसको बोलते हैं। और ये रामसर साइट्स का पार्ट भी है, तो ये भी याद रखेंगे, रामसर साइट्स का पार्ट भी है। और लाइफ लाइन ऑफ मणिपुर भी इसको कहा जाता है, ठीक है। संघाई डियर के लिए फेमस है, फुमदीज पाई जाती हैं, ऐसे गोल गोल से सर्कल से होते हैं, मैं आपको आगे इमेज में दिखाऊंगा। इसके ऊपर संघाई डियर्स होते हैं, एक जगह से दूसरी जगह कूद कूद के ये जाते रहते हैं, ठीक है। तो ऐसा दिखता है, इसको फुमदीज बोलते हैं। ये ये जो घास जैसा दिखता है ना, इसको फुमदी बोलते हैं। तो जो संघाई डियर होता है जो, ठीक है, हिरन की एक प्रजाति होती है, वो इस पर कूद कूद के इधर इधर जाके ये खाते रहते हैं, राइट। तो याद रखेंगे ये फ्लोटिंग होता है, मतलब इधर उधर हिलते रहते हैं, ठीक है। तो इतने बेसिक पॉइंट याद रखेंगे आप, ठीक है ना। तो लगभग इसमें सारी चीज़ें हमने पढ़ ली। साक्षर भारत दोस्तों तेलंगाना के संगारेड्डी जिले में दोस्तों महिला साक्षरता दर में वृद्धि हुई है। इसका पर्पज़ क्या था कि क्लास सेवन से लेकर दस तक के बच्चों को कहा गया कि आप अपने घर में जाओ, अपने माता पिता माता पिता को शिक्षा दो, मतलब कुछ सिखाओ, ठीक है। तेलुगु में वर्णमाला पढ़ने और लिखने में सक्षम बनाने के लिए कहा गया था, जो कि जिससे क्या हुआ कि यहाँ में महिला साक्षरता दर में वृद्धि हुई है, ठीक है। तो बेसिक से पॉइंट याद एक, मतलब एक देखो ये आपके कहाँ आए, काम आएगा, ये आपके दोस्तों इंटरव्यू में काम आएगा, ये आपके मेन आंसर राइटिंग में काम आएगा। जो हम महिला सशक्तिकरण की बात करते हैं तो देखिए एक अच्छा इनोवेटिव तरीका हो सकता है ना। क्लास सेवन से टेन के बच्चों को कहा गया कि आप जो चीज़ें सीख रहे हो अपने घर में जाके अपने माँ को पढ़ाओ, ठीक है, या बेसिकली आप ये चीज़ें सिखाओ, ए बी सी डी सिखाओ अपने घर में जाके। तो देखो एक तरफ होता है कि पेरेंट्स अपने बच्चों को पढ़ाते हैं, लेकिन जहाँ पेरेंट्स ही पढ़े लिखे नहीं है वहाँ बच्चे क्या कर सकते हैं, अपने माँ बाप को शिक्षित बना सकते हैं। तो गवर्नमेंट की एक तरह से कह लो एक अच्छा पहल है, ठीक है। और जब भी कभी बात की साक्षरता दर की, तो इससे क्या होगा, हमारा साक्षरता दर भी जो लिटरेसी रेट है वो भी बढ़ेगा, ठीक है। इतने बेसिक पॉइंट हो गए तो ठीक है। तो इतने बेसिक पॉइंट लगभग हमने पढ़ लिए। देखो इसमें किया गया गया था तो याद रखिएगा, इसमें बेसिकली हम साक्षरता पे हमने फोकस किया था, प्लस MATHS वगैरह थोड़ा सा पढ़ाने पे फोकस किया था। L B one black hole की बात करें तो देखो ये चाइना के द्वारा, चाइना के वैज्ञानिकों ने कहा कि हमने सूर्य से लगभग सत्तर गुना बड़ा एक एल बी ब्लैक होल खोजा है, मतलब ऐसा ब्लैक होल खोला खोजा है हमने ये, ठीक है, जो सूरज से भी सत्तर गुना बड़ा है। बट इसकी पुष्टि अभी बाकी वैज्ञानिकों ने कहा कि भैया हम जब तक खोजेंगे नहीं तब तक हम आपकी बात को मानेंगे नहीं, ऐसा उन्होंने बोल दिया है। बट चाइना का ऐसा क्लेम है, चाइना ने कहा कि हमने ऐसा खोजा है, ठीक है। तो इसमें कहा जाता है कि मिल्की वे के मिल्की वे के आकाशगंगा में लगभग ऐसे हंड्रेड के आसपास ऐसे ब्लैक होल होने की संभावना है, ठीक है।
और पृथ्वी से दूरी की बात करें तो लगभग ये पंद्रह हज़ार प्रकाश वर्ष की दूरी पर है। देखो आपको एग्जाम पॉइंट से क्या पूछा जा सकता है कि एल बी वन हाल ही में चर्चा में रहा क्या है, तो बस इतना ही याद रखना कि एक ब्लैक होल है, बस ठीक है। तो इतने बेसिस पॉइंट आते हैं। किसने खोजा? चाइना के वैज्ञानिकों ने। इतनी आपको चीज़ें याद रखनी है। सूर्य किरण किसके किसके बीच सैन्य अभ्यास होता है, तो दोस्तों याद रखिएगा ये भारत और नेपाल के बीच में होता है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, आपके एग्जाम पॉइंट से इंपॉर्टेंट होता है। इस बार आयोजित कहाँ किया जा रहा है, तो नेपाल में आयोजित किया जा रहा है, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखेंगे आप। और वार्षिक होता है, एक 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 वर्ष होता है, एक बार इंडिया में होता है तो एक बार हमारे यहाँ होता है, मतलब हमारे यहाँ मतलब इंडिया में होता है तो एक बार नेपाल में होता है, ठीक है। हमने बोल दिया इंडिया में होता है और हमारे यहाँ ही होता है, मतलब हमारे दोनों हमारे यहाँ हो जाएगा तब तो। तो याद रखेंगे एक बार इंडिया में होता है तो एक बार नेपाल में होता है, ठीक। क्लाउड फिश की बात करें दोस्तों तो इकोलॉजी लेटर्स नामक पत्रिका ने प्रकाशित किया कि जो ये क्लाउ फिश है ना, इसकी जनसंख्या में दोस्तों बहुत तेज़ी से गिरावट आ रही है। हो क्या रहा है, ये ऐसी सेंसिटिव फिश है दोस्तों जो क्लाइमेट चेंज, मतलब अगर कोई भी टेम्परेचर, जैसे हमारा, हम अपनी बात करें, हमें ठंड लग रही है तो हम जैकेट पहन के रह सकते हैं, गर्मी लग रही है तो कपड़े हम हल्के कपड़े पहन के रह सकते हैं, बारिश हो रही है तो हम रेनकोट पहन के अपने आप को एडजस्ट कर लेते हैं। लेकिन ये फिश ऐसी है, अगर टेम्परेचर इसको दस डिग्री में रहने की आदत है, अगर आपने इसको ग्यारह डिग्री टेम्परेचर दे दिया तो ये सर्वाइव नहीं कर जा, कर, नहीं कर पाते, इनकी क्या होती है, डेथ हो जाती है, ठीक है। तो इस वजह से बहुत चर्चा में है कि कहा जा रहा है कि जो क्लाइमेट चेंज की वजह से दोस्तों क्या हो रहा है, इसकी संख्या में बहुत तेज़ी से गिरावट हो रही है। तो ये बेसिकली इस वजह से चर्चा में है। तो याद रखिए क्लाउ फिश किस वजह से चर्चा में थी, इनकी संख्या में बहुत तेज़ी से कमी भी आ रही है, ठीक है। और इसके वैज्ञानिक नाम की बात करें तो इसको बोलते हैं एम्फीप्रियोन पेरकुला, ठीक है। तो इतने बेसिस से पॉइंट याद रखेंगे। और नॉर्मली देखो तो ये ग्रेट बैरियर रीफ सहित हिंद महासागर और प्रशांत महासागर में पाई जाती है। ग्रेट बैरियर रीफ जब मैंने ऑस्ट्रेलिया भी पढ़ाया था आपको तो ऑस्ट्रेलिया के बारे में मैंने बताया था। और हिंद महासागर तो अपना इंडिया के नीचे ही वाला जो पार्ट है सागर है उसको इंडियन ओशन बोलते हैं। और प्रशांत महासागर आप देखोगे तो ये जितना आपका साउथ चाइना सी से लेके आगे तक के जो पार्ट अमेरिका तक चले जाते हैं उसको हम बोलते हैं आपका प्रशांत महासागर। जैसे अगर मैं बताऊं अगर तो ये इंडिया बनाओगे तो इधर पूरा हिंद महासागर आ जाता है, फिर इधर इधर छोटे छोटे इंडोनेशिया ये सब सारे द्वीप आ जाते हैं। इसके बाद इधर देखो तो जितने जापान के इधर जो ये वाला प्लेस आ जाता है ना, ठीक है, ये पूरा प्रशांत महासागर कहलाता है। इधर अमेरिका आ जाता है, ठीक है। तो ये हमने अच्छे से पढ़ रखा है, बहुत बार मैपिंग में हमने किया करा भी था। क्यू एस रैंकिंग की बात करें, देखो क्यू एस रैंकिंग में अगर बात करें तो देखो लगभग छियानवे कॉलेज शामिल किए गए हैं इंडिया के, ठीक है। पाँच सौ पाँच पाँच सौ पचास विश्वविद्यालयों में इंडिया के लगभग छियानवे विद्यालय शामिल हैं। अब इस छियानवे में बात करें तो भारत के नौ बीस नए विद्यालय शामिल हुए हैं। चीन के सबसे अधिक दोस्तों एक सौ अट्ठारह इसमें विश्वविद्यालय शामिल हैं, ठीक है। और इसमें से टॉप टेन में चार चाइना के ही हैं, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, लेकिन इंडिया के टॉप तीस में कोई नहीं है, ठीक है। और आईआईटी बॉम्बे है टॉप पे, वो भी किसमें स्थान पे है, थर्टी फोर्थ पे। पिछली बार कितने पे था, थर्टी थ्री पे था। आईआईटी दिल्ली की बात करें तो फोर्टी थ्री पे है। आईआईटी मद्रास की बात करें तो फिफ्टी पे है।
तो जनरली हमारे जो विश्वविद्यालय देखोगे आप तो जनरली देखोगे तो इसमें आई आई टीज़ है, Indian Institute of Technologies, I I Ts ही आपको मिलेंगी, ठीक है। तो इतने बेसिक पॉइंट जस्ट आपको याद रखना है, ठीक है ना। तो अगर टॉप, टॉप टेन में बात करें तो भारत के आठ विश्वविद्यालय हैं और दो सौ पचास में बात करें तो इकतीस हैं। तो इतने बेसिक पॉइंट जस्ट आपको याद रखने हैं, ठीक है। तो याद रखेंगे आई आई टी बॉम्बे पिछले साल था उन्नीस पे, इस साल कितना आ गया, चौंतीस पे है, ठीक है। तो इतने बेसिक पॉइंट याद रखेंगे, ठीक है। तो लगभग लगभग हमने सारी चीज़ इसमें आ, देख ली है, ठीक। चलिए आगे देखिए, इसमें देखोगे तो आप सारी आई आई टीज़ पहले ही मिलेंगी आपको। आई सी बेंगलोर भी, इसको बहुत बार आई आई टी बनाने की बातें कही गई, बट इन्होंने मना कर दिया कि हम आई सी ही रहेंगे, आई आई टी नहीं बनेंगे, ठीक है। इतने बेसिक पॉइंट जस्ट आपको याद रखना। बात करें स्वीडन के, तो देखो स्वीडन के राजा कार्ल्स कार्ल सिक्सटीन गुस्ताफ और उन रानी सिल्विया भारत के दौरे पर आई हुई थी। तो स्वीडन को एक बार देख लेते हैं। स्वीडन की अगर राजधानी की बात करें तो स्टॉकहोम इसकी कैपिटल है। और पड़ोसी देशों के आप देखो इधर नॉर्वे आ जाता है और इधर फिनलैंड आ जाता है, ठीक है। इसके फेमस फेमस प्लेसेस याद रखिएगा, गोटेबोर्ग, माल्मो और आपका स्टॉकहोम। तो ये बेसिक पॉइंट दोस्तों याद रखिए जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाता है। चिली चर्चा में है तो चिली में आर्थिक विषमता की वजह से बहुत ज़्यादा चर्चा हो चर्चा में है चिली दोस्तों। इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा है, लोगों की बेसिक नीड्स पूरी नहीं हो पा रही है, ठीक है। तो चिली से जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं वो सारा मैं आपको यहाँ पे ऐड किया है। सबसे पहले तो बात करें चिली के पड़ोसी देश कौन कौन से हैं, इधर अर्जेंटीना है, इधर पेरू है, इधर बोलीविया है, ठीक है। इतनी बेसिक चीज़ें हो गई, याद रखिएगा। पराग्वे और ब्राज़ील से मतलब इनके बॉर्डर नहीं लगते हैं, तो ये बेसिक पॉइंट भी आप याद रखेंगे, ठीक है। एंडीज पर्वतमाला यही से पूरी लंबी श्रृंखला है और सबसे ज़्यादा एंडीज पर्वतमाला आपका चिली के अंतर्गत ही आ जाता है, ठीक है। पड़ोसी देश देख लिया हमने, पेरू, बोलीविया, अर्जेंटीना, ये हमने देख ही लिया, ठीक है। और इसके अलावा अगर बात करें तो ठीक है, एक बार इसका पराग्वे से सीमा नहीं लगती, ये भी मैंने बता दिया। अटकामा मरुस्थल का भी पार्ट है, ये भी सिक्स पॉइंट याद रखिएगा। इसकी कैपिटल सेंटियागो है, तो जो चिली के बीचों बीच में आता है, तो याद रखिएगा। और सेंटियागो की बात करें दोस्तों तो ये शराब उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है, तो ये भी बेसिक से पॉइंट याद रखिएगा, ठीक है। आ, इतने बेसिक से पॉइंट आपको जस्ट याद रखना है। और इनका एक सबसे बड़ा शहर है चुक्वी कमाटा, ठीक है, जो आपके तांबे के उत्पादन के लिए फेमस है। तो इतने बेसिक से पॉइंट याद रखिएगा। और सबसे शुष्क प्लेस का नाम भी इसका क्या है, अरिका, तो ये भी आप याद रख सकते हो, ठीक है। इतने बेसिक से पॉइंट जिसने मैंने बता दिया जो आपको एग्जाम पॉइंट से इंपॉर्टेंट है। मोबाइल ट्रैकिंग कैमरा, जैसे अगर आप कार में जा रहे हो, बाइक पे जा रहे हो, अगर मोबाइल पे बात कर रहे हो तो आपका चालान कट के घर पे आ जाएगा। ये सबसे पहला लॉन्च करने वाला देश कौन सा बना है, तो ये बना दोस्तों ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया दोस्तों विश्व का पहला मोबाइल ट्रैकिंग कैमरा लगाने वाला देश बन गया है। तो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ से इंपॉर्टेंट हो गया है, क्योंकि हुआ क्या कि एक सौ अट्ठावन के आसपास लोगों की मौत हो गई बस मोबाइल पे बात करने की वजह से दो हज़ार बारह से लेकर अठारह के बीच में, कहाँ पे, ऑस्ट्रेलिया में। तो ऑस्ट्रेलिया ने ये लॉन्च किया है, ठीक है। उन्होंने कह दिया कि भैया अगर आप मोबाइल पे बात करोगे तो आपको फ़ाइन बहुत ज़्यादा पड़ेगा। उनका लक्ष्य है कि दो हज़ार इक्कीस तक तीस परसेंट क्या है जो रोड एक्सीडेंट होते हैं उसको कम करना, ठीक है। तो इतने बेसिक पॉइंट याद रखेंगे। नागालैंड के स्थापना दिवस एक दिसंबर को दोस्तों मनाया जाता है, तो याद रखेंगे आप, ठीक है। तो नागालैंड के पड़ोसी राज्यों की बात करें तो इधर मणिपुर, आसाम और अरुणाचल प्रदेश इस पड़ोसी हमारे राज्य हो जाते हैं, ठीक है। तो इतने बेसिक पॉइंट याद रखेंगे, मणिपुर, आसाम, नागालैंड, तो नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश। इधर इधर पड़ोसी देशों की बात करें, सॉरी पड़ोसी देशों, हाँ पड़ोसी देश ही कहेंगे इसको, तो, तो म्यांमार से इसका बॉर्डर लगता है, ठीक है। इतने बेसिक पॉइंट आपको जस्ट याद रखना है, ठीक है।
एक दिसंबर को इसको हम एक और नाम से जानते हैं, हॉर्नबिल फेस्टिवल के नाम से भी मनाते हैं इसको। तो यार देखिए पूरा एक सप्ताह हम, जैसे आज तो चार दिसंबर है तो लगभग सात दिसंबर तक हम हॉर्नबिल फेस्टिवल लोग मनाते हैं, ठीक है। पिछले साल हमारे देश के उस समय होम मिनिस्टर हुआ करते थे राजनाथ सिंह, तब वो गए थे यहाँ पे, उन्होंने सेलिब्रेट भी किया था, मैंने डिस्कस भी किया था बहुत अच्छे से इसको, ठीक है। और यहाँ के लोग दोस्त, दोस्तों जनरली झूम की खेती करते हैं। झूम की खेती क्या होती है, मतलब एक जंगल काटा, जला दिया वहाँ पे, खेती की, फिर उसके बाद कहीं और शिफ्ट हो गए, उसको बोलते हैं झूम की खेती। लिंगानुपात की बात करें तो नाइन थर्टी वन है बेसिकली, आप याद रखिएगा आप, ठीक है। ज्ञान गंगा वन्यजीव अभ्यारण्य चर्चा में क्यों है दोस्तों? चर्चा में इसलिए है कि एक बाघ था जो आपका टिपकेश्वर बाघ बाघ अभ्यारण्य से चलकर महाराष्ट्र होते हुए तेलंगाना गया, तेलंगाना से फिर ज्ञान गंगा वन्यजीव अभ्यारण्य तक लगभग तेरह सौ किलोमीटर की दूरी उसने तय की, ठीक है। तो आपको क्या क्या याद रखना है, एक तो मेलघाट कहाँ पे है, मेलघाट बाघ अभ्यारण्य, ज्ञान गंगा वन्यजीव अभ्यारण्य और टिपेश्वर घाट, तीनों के तीनों कहाँ पे है, महाराष्ट्र में है। तो ये बेसिक से पॉइंट याद रखेंगे, ठीक है, आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। बाकी चीज़ें मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। देखो ये बाघ चला दोस्तों यहाँ से, टिपेश्वर से चला, यहाँ से पहले इधर आया दोस्त ये, फिर इधर गया, नहीं यहाँ एक मिनट फिर से मैं दिखाता हूँ। देखो यहाँ से चला ये, ठीक है, यहाँ से चलते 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 इधर आया, इधर घुमा घुमा, फिर यहाँ से वापस जाते हुए इधर गया, फिर वापस घुमा, फिर ऐसे ऐसे इधर आया, फिर यहाँ से ऐसे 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 यहाँ तक गया, ठीक है। तो लगभग इसने तेरह सौ किलोमीटर की यात्रा की, तो क्योंकि इस पर जी पी एस चीप लगा हुआ था तो हम इसको ट्रैक कर पाए थे, ठीक है। तो याद रखिएगा, आपके एग्जाम पॉइंट से इंपॉर्टेंट होता है। कौन कौन से जीव अभ्यारण्य बताया मैंने, ठीक है, एक तो ज्ञान गंगा हो गया, ठीक है, ज्ञान गंगा, टिपेश्वर और आपका बेलाघाट, ठीक है। तो तीनों याद रखिए कहाँ पे हैं, महाराष्ट्र में, ठीक है। इतने बेसिक पॉइंट आप याद रखेंगे। टेनबो कला की बात करें तो टेनबो कला आपको देख के अभी समझ में नहीं आ रहा, मैं बता रहा हूँ। ये हाथी की इमेज देख रहे हो आप, ये ऊपर से लिया गया, आसमान से ये फोटो लिया गया है। तो ये खेत में खेती करते हुए ऐसे बनाया गया है, तो ऐसा नहीं कि डिजाइन खेत को काट के बनाया, नहीं, ये फसल उगा के ऐसा बनाया गया है, ठीक है। तो ये अगर बात करें तो केरल के किसान ने क्या किया है, गुरुवायूर मंदिर है केरला में, ठीक है, तो उनका चित्रण उसने टैब टैबनो कला, टैबनो कला अगर जापान की कला है दोस्तों, उसमें क्या करते हैं वो लोग नेचुरली वो ऐसे बनाते हैं। तो इसने क्या किया, इस किसान ने देखो खेत में धान लगाया, ठीक है, पूरा खेत में धान लगाया, लेकिन उसने क्या किया, जो हाथी की जितना डिजाइन का जगह बचता था उसने अलग तरीके का या अलग किस्म का धान लगाया जिसका कलर अलग ही हो जाता, ठीक है। तो देखो यहाँ पे आपको हाथी का एक कलर सा दिख रहा है, उसने उसके खेत में प्लस पूरा धान लगा हुआ है, ऐसा नहीं कि उसने उतने दूर का हाथी जितना दिख रहा है उतने धान काट दिया, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, पूरा का पूरा धान लगा हुआ है, ठीक है। तो याद रखिए गुरुवायूर मंदिर में एक्चुअली हाथियों की पूजा भी की जाती है, याद रखिएगा, ठीक है। तो गुरुवाय गुरुवायूर केशवन नाम के प्राचीन प्राचीन काल से ही इस मंदिर में हाथियों की पूजा की जाती है, बेसिक से पॉइंट ये याद रखेंगे, ठीक है। तो गुरुवायूर मंदिर कहाँ पे है आपसे ये पूछा जा सकता है, तो कहाँ पे है, केरल में, ठीक है, त्रिशूर जिले में है। किस लिए फेमस है, तो याद रखिएगा बेसिकली अगर बात करें तो किस कृष्ण भगवान के मंदिर के रूप में इसको हम समझते हैं। और यहाँ पे ये माना जाता है कि जो हाथी होता है इसकी रक्षा करते हैं, ठीक है। तो बेसिकली आपको बस याद रखना है कि हाथी के लिए फेमस है, ठीक है ना।
अब उसके बाद बात करते हैं power of Siberian. Power of Siberia की बात करें दोस्तों तो भारत सॉरी भारत नहीं, रूस और चीन के बीच पावर ऑफ साइबेरिया नामक क्रॉस बॉर्डर गैस पाइपलाइन का उद्घाटन किया गया। तो याद रखिए पावर ऑफ साइबेरिया किन के किन के बीच है, तो रूस और चाइना के बीच। तो ये पाइपलाइन है, बस इतने बेसिक से पॉइंट याद रखिएगा, ठीक है। तो साइबेरिया से चाइना तक जाएगा, ठीक है। ये है आपका पावर ऑफ साइबेरिया। तो साइबेरिया से लेके जो रसिया का पार्ट है साइबेरिया, वहाँ से यहाँ तक पाइपलाइन जाएगा, जो नेचुरल गैस एक दूसरे को ये ट्रांसपोर्ट करेंगे, ठीक है। International day of person with disabilities की बात करें दोस्तों तो 3 दिसंबर को ये मनाया गया, ठीक है। इसकी थीम क्या थी, विकलांग व्यक्तियों के विकलांग व्यक्तियों और और उनके नेतृत्व की भागीदारी को बढ़ावा देना, 2030 विकास एजेंडा पर कार्रवाई करना, ठीक है। देखो एजेंडा 21 भी याद रखिएगा, एजेंडा 21 का लक्ष्य क्या है, 2030 तक पूरा करना, ठीक है। तो ये भी याद रखेंगे आप, आपके एग्जाम पॉइंट से इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। और याद रखिएगा अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांग दिव्यांगजन दिवस कब मनाया गया, तो 3 दिसंबर को। आपके इतने एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से चीज़ें इंपॉर्टेंट थी, ठीक है। दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही रखते हैं। जिनको NCERT का पैक लेना है दोस्तों आप ले सकते हो। पेमेंट मेथड वगैरह मैंने सारे बता रखा है, 1999 का पैक है, सब सब कुछ इसमें आपको मिलेगा। अगर हम मुझसे बात करें तो 6 से 7 के बीच में आप कॉल कर सकते हैं, ठीक है। और इस नंबर पे आप पेटीएम, गूगल पे, भीम यूपीआई कर सकते हैं। उसके बाद पेमेंट का स्क्रीनशॉट, अपना नाम और मोबाइल नंबर इसी व्हाट्सएप नंबर पर भेज देना है, ठीक है। उसके अलावा अगर व्हाट्सएप यूज नहीं करते तो हमें ईमेल भी कर सकते हो। अगर पेमेंट आप करना चाहते हो अकाउंट में भी पे कर सकते हो, ठीक है। उसके अलावा अगर जिनको बुक्स मंगाना है तो दोस्तों बुक भी आप मंगा सकते हो राजेश बुक स्टोर से। इन्होंने द्वारा लिस्ट भेजी गई थी तो मैंने ऐड कर दिया। इसके अलावा भी जो भी आपको चीज़ चाहिए आप डायरेक्टली इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो आज की वीडियो दोस्तों बस इतने रखते हैं। आशा करते हैं वीडियो पसंद आएगा। पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ लाइक से सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। आपका दिन शुभ हो। Thank you so much, have a great day.